राम राम। आज हम नित्य पठनीय श्लोक की श्रृंखला में श्लोक चार संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित जानेंगे। पहला चरण, ज के साथ आधा न, जन, म अक्षर पूरा है, अ का उच्चारण इसमें मिक्स होगा, जन्म, जन्म नहीं करना है, जन्म, क पूरा, म के ऊपर आधे र की मात्रा, क के साथ कर, म, कर्म, च मे, मे को दीर्घ करना है, मे दिव्य, आधे व के साथ य पूरा, दिव्य। पहला चरण फिर से, जन्म कर्म च मे दिव्य। दूसरा चरण, मे व, मे को दीर्घ किया, शब्द पूरा होने के बाद व पे अनुस्वार, आधा म, मेवम यो, यो को भी दीर्घ करना है। वे मात्रा के अंदर जो त है, इसके पास में देखिए, त के पास में एक छोटी सी लाइन है, वेत, वे के साथ आधा त वेत, और पूरा त पे ई की मात्रा ती, वेत्ति, इस तरह से पढ़ा जाएगा। त के साथ आधा त तत्, फिर आधे त के साथ व पूरा त्व, त पूरा त्वत, त में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, तत्वतः। दूसरा चरण बहुत ध्यान से, मेवम यो वेत्ति तत्वतः, आधे त और पूरे त दोनों का ध्यान रखना है। तीसरा चरण, आधे त के साथ य पूरा त्य, त्य के साथ आधा का त्यक्त्वा, वा को दीर्घ करना है, दे को दीर्घ करना है, दे ह शब्द पूरा आने के बाद ह पे अनुस्वार आधा म, देहम। पुनर्, न के साथ आधा र, पुनर्जन्म। पहले चरण में देखा शब्द जन्म, पुनर्जन्म नहीं करना, जन्म, ठीक है। तीसरा चरण एक साथ, त्यक्त्वा देहं पुनर्जन्म। चौथा चरण, न पर यहाँ पर आई की मात्रा है तो नैति, नैति, ठीक है, नई को दीर्घ किया, ती को ह्रस्व रखा है, नैति, माँ को दीर्घ करना है, मे को दीर्घ करना है, ती को ह्रस्व रखना है, मामेति सो, सो को दीर्घ करना है, सो के बाद में अवग्रह है, देखिए सो के बाद में जो एस जैसे शेप में उसको अवग्रह बोलते हैं। ये क्या करेगा, आपकी सो की मात्रा का उच्चारण आपको थोड़ा सा लंबा खींचना है। सो, जू के ऊपर जो आधे र की मात्रा उसको सो के साथ सोर्जुन, जू को ह्रस्व रखा है, कैसे पढ़ना है, सोर्जुन। इसको काफी लोग सो अर्जुन पढ़ते हैं, सो अर्जुन नहीं है, ध्यान देना, सोर्जुन, ठीक है। चौथा चरण फिर से, नैति मामेति सोर्जुन। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, जन्म कर्म च मे दिव्य मेवं यो वेत्ति तत्त्वतः त्यक्त्वा देहं पुनर्जन्म नैति मामेति सोऽर्जुन। श्लोक का अर्थ जानेंगे। भगवान ने इससे पिछले श्लोक में बताया था कि भगवान प्रकट होते हैं, उनका जन्म हम मनुष्यों की तरह साधारण नहीं है, वे प्रकट होते हैं, इसलिए उनका जन्म दिव्य है। अब भगवान अपनी जन्म की दिव्यता के साथ कर्म की दिव्यता को बताने के लिए इस श्लोक में क्या बोल रहे हैं कि हे अर्जुन, मेरे जन्म और कर्म दिव्य हैं। इस प्रकार जो मनुष्य इस बात को, किस बात को, कि भगवान के जन्म और कर्म दिव्य हैं, इस बात को तत्व से जान लेता है, अर्थात दृढ़तापूर्वक मान लेता है, वह शरीर का त्याग करके पुनर्जन्म को प्राप्त नहीं होता, बल्कि मुझे ही प्राप्त होता है। तो केवल इस बात को जानने मात्र से कि भगवान के जन्म और कर्म साधारण मनुष्यों की तरह नहीं बल्कि दिव्य हैं, इस बात को तत्व से जान लेना, अर्थात इस बात को दृढ़तापूर्वक मान लेना कि सच भगवान के जन्म और कर्म दिव्य ही हैं, तो हम पुनर्जन्म को प्राप्त ना होकर केवल और केवल परमात्मा को ही प्राप्त होते हैं। ऐसा भगवान का मत है, और जब भगवान का मत है तो हमें उसके अनुसार अवश्य चलना चाहिए। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।